हेलो एवरीवन वेलकम टू आल इन एक्स्ट फेम आप सभी के लिए गुड न्यूज है रिगार्डिंग एल्टी ग्रेड एंड जी आई सी भरती को लेकर कि नया ग्यापन सौपा गया है लोग सेवा आयो को कि आखिरकार एल्टी ग्रेड की भरती कब तक रिलीज की जाएगी बिकॉज कैंडिडेट्स पांच साल होने को हैं इंतजार कर रहे हैं और सिर्फ एक लॉलीपॉप जैसा एक निउस निकाल दिया जाता है कि भरती अब आएगी अब आएगी पर आखिरकार भरती कब आएगी तो ऐसे क्या मुद्दे रहें जिसको लोग से आयो के सामने रख गया तो पहली जो आपके लिए बेनिफीशियल फैक्टर होगा वो है एज फैक्टर विकॉज एज में पांच साल की छूट की मांग की गई है कि समान्य वर्ग या फिर OBC हो या अधर कैंडिडेट्स अधर कैटिगरी के कैंडिडेट्स हैं सभी को पांच साल की एज में अधरी करेगा उस कालेंडर में G-I-C की भरती और L-T गरेड की भरती भी सामिल की जानी चाहिए ये बात भी कही गई है और L-T गरेड की वेकैंसी जल से जल्द रिलीस करने की बात कही गई है और गैस ये आप सभी जानते हैं कि अहरता विवात के कारण अभी तक भरती रि वार्ति भी रुकी हुई है तो ये सभी भरतिया लोक से वायोग को release करनी है सिर्फ अरता का matter है उसको जल जल सुझायजाए जाएगा और सुझाने का हना का रीज़न ये भी है कि लोक से वायोग उत्तर प्रदेश वकेंचीज अब होने वाली है LTE grade की तो वो हम बात कर लें तो 7006 vacancies LTE grade की है और 5139 पदों का अधियाचन अभी GIC का ये लोग सेवायोग को प्राप्त है जिसमें 7006 LTE grade 5139 GIC की भरती का अधियाचन प्राप्त है और ये दोनों भरतिया रिलीस करनी है लोग सेवायोग ने और ये भरती सिर्फ इतने ही नहीं होगी इसमें और भी पद जुड़ेंगे जैसे जैसे टाइम बीतेगा वैसे वैसे number of vacancies भी add होती जाएंगी इन सभी पदों में तो guys आपके लिए सुनहरा मौका है राज की स्कूल में लगने का और उसके लिए preparation अभी से start करनी होगी time waste नहीं करना होगा because भरती तो आज नहीं तो कल तो आनी है but उसके लिए preparation, determination, directions, dedication very important होने वाला है आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले जॉर्नल स्टॉडीज के लिए because जॉर्नल स्टॉडीज एल्टी ग्रीड के लिए very very important है without जॉर्नल स्टॉडीज तो exam crack करना very difficult होने वाला है so guys all the best thank you very much